ओके अलो प्रेंड किसी हुआ आप सब में वी सी और आप देख रहें बाउन टू इन्वेस यूट्यूब चनल है इस वीडियो में हम देखेंगे नेक्स्ट विक के लिए कौन से पांच बेश्टों हो अंगे स्विंग टेडिंग के लिए तो दोस्तों अब तक आपने उमारी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब जरूर कर लिजे क्योंकि हम ऐसे वीडियो हरो जर दिन लेते आते हैं और जो बाज़े में घंटे वाला बटन है उससे जरूर दबा दिजे जिसको आपको उमारी नॉटिफिक्शन सबसे पहले मिल जाए तो इस लि हिरो मोटर कोप में आपको एक ट्राइंगल जैसा फर्मोशन देखने को मिला तो अगर इसमें आपको एक प्रोपर तरीके से यह ट्राइंगल का ब्रेक आउट मिल जाता है अपर की साइड तब आप अपनी बाइंग साइड पोजिशन बना सकते हो तो हिरो मोटर को अपनी वाच लिष्ट में लगा के रखो, अगर इसमें क्या है कि ट्राइंगल का प्रोपर ब्रेक आउट हो जाता है, तो आप इसमें बाइं कर सकते हो, इसके बाद का जो अमरा दूसरा श्टोक है, वो कौन सा है, वो देख लेते हैं, तो दूसरा श्टोक है, वो है डाबर, अभी देख रहे हो, कि हाल फिलाल जो क्या है कि इसने अपना रजिस्टन्स ब्रेक करके अबो निकला है, लेकिन जो में बात है, रजिस्टन्स तो एक दूसरी बात है, कि चलो इसने अपना रजिस्टन्स ब्रेक करके अबो निकला, जो में बात है, वो क्या है कि आपको इसमें ए फ्यूचर मंडे की बात है तो आपना एक स्ट्रीक स्टोपलोस लखिए और स्टोपलोस आई थिंक अगर आप से फ्रहना चाहते हो तो यह जो कंसोलिडेट है उसके बिलो रखिए तो बेहतर रहेगा तो देखिए अपना प्लान की यह डाबर में कि आप कहां से एंटर होंगे या तो थोड़ा रिट्रेस का वेट करना है तो वो भी कर सकती है फूरत अपना कोई प्लान बने यह डाबर में बाद में लेक्रवा één के बात में जो इसे बाद में वो है मेट्रोपोलिस, अभी मेट्रोपोलिस क्यों है, तो इसी में भी आपको क्या आई कि फ्लेक जैसी पैटन देखने को मिले है, एक सडनली अपसाइट बाद में हाल फिला लिए, अगर ये इस जोन से बाहर निकल के आपको प्रोपर तरीके से ब्रेकाउट इसमें देखने हो, इसके बात का जो हमारा STOCK है, वो कौन सा है वो देख लीते हैं, इसके बात का जो हमारा STOCK है, वो है L&T, L&T क्यों है? तो L&T में हाल फिला है, आपको एक सिमेट्रिकल triangle का breakout देखने को मिला है और एक volume के साथ मिला है ऐसा नहीं कि normal breakout देखने को है और जो भी breakout हो अगर इसमें volume हो तो अच्छा होता है तो देखिए already ये above निकल चुका है लेकिन आप इसमें क्या है कि retrace पे भी entry ले सकते हो या यहीं से भी entry ले सकते हो लेकिन कोई plan होना चाहिए आगे भी बोला है डावर में भी इसमें भी बोलूँगा एक plan के साथ जाए ये अगर आपका इधर से entry ले तो कौन सा stop loss होगा कौन से target होगे वो वगेरा तो L&T normally है कि symmetrical triangle का breakout मिला है इसलिए हमें इसको buying side लेके जा रहा हूँ जो इसके भाथ का जो उमारा stock है वो कौन सा है तो उसके भाथ का stock हे हुँ warmer है Bata India अभी Bata India क्यों है तो normal बात है कि Bata India ने recently Friday को उसने अपना high breakout किया ये इसका high था अभी इसको breakout करके above निकला है तो इसको में क्यू लेके जाना चाहूँ तो normally इसका high breakout हुआ इसलिए और एक दूसरी बात है कि जो यह हाल फिलाल पिछले जहां से अप आया वो भी एक point interesting है वो है क्या तो आप देख रहो इसमें जो भी इसका पिछला swing था उसका 38% फिबोनाची रेशियो से यह अप आया तो वो भी एक important है बाद में अगर इसमें आप देख रहे हो तो इसमें आपको क्या कि एक normally triangle भी बोल सकते हो या high breakout भी बोल सकते हो कि इसका यह breakout हुआ है तो इसको भी अपनी watch list में बना के रखो या तो retrace पे entry ले सकते हो या तो मंडे ही अपनी entry ले सकते हो लेकिन stop loss और target आपको अपनी साब से देखने पड़ेंगे अगर मेरा इसमें अगर में मंडे entry लेता हूँ तो मेरा stop loss क्या होगा तो मेरा stop loss होगा जो यह low है इसके नीचे लेके मंडे देखो यह open होता है वेसे enter मत हो अगर आपको कोई bullishness लग रहे है तब भी इसमें enter हो सकते हो तो दोस्तों यह थे हमारी उसे 5 stock जिसमें आप next week में क्या है कि swing trading के लिए लेके जा सकते हो इसमें पहला stock था आपका hero motor को बाद में dabber बाद में L&T बाद में metropolis और last में हमने देखा opportunity आप grab कर सकते हो तो अच्छी बात है लेकिन जो मैं बोलते आ रहा हो और इसमें भी बोलूंगा कि कोई भी analysis को आप देखते हो तो पहले उस पे अपनी analysis कीजिए अगर आपको वह सही लग रहा है तो बाद में कोई trade लेने से पहले आप देखिए कौन से आपके stop loss रहेंगे कोई से आपके profit रहेंगा इन simple में कहना यह चाहता हूँ कि आप किसी को blindly follow मत कीजिए अपनी analysis कीजिए बात में कोई trade लीजे तो दोस्तों यह वीडियो आपको कहीं से भी अच्छी लगी हो तो प्लीज यारो like comment and subscribe कर देना आप like comment करोगे तब भी तो में motivation मिलेगा और यह से वीडियो आगे लेकर आएंगे तो प्लीज आरो like comment and subscribe कर देना चलिया मिलते अपने next वीडियो में तब तक लिए टटा गुडबाई जई इन